आग्रा में सरवाधेत लोग की एड चैनल सीन्यूस की एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें क्रिशी कानून के विरूद में अंदोलन कर रहे किसानों के भारत बंद के अलान के बाद आग्रा जिले में भी पुलिस का अलर्ट जारी है आग्रा जिले से लगी राजिस्थान और मध्यप्रदेश की सीमा पर पुलिस फोर्स तैनात की गई है उधर किसान संगठन और उनको समर्थन देने वाले राजनीतिक संगठनों पर भी पुलिस की निजर है खूफी आइजनसीज को भी अलर्ट किया गया है क्रिशे कानून के विरोध में आंदोलन कर रहे किसानों के भारत बंद के एलान के बाद आग्रा जिले में पुलिस का अलर्ट जारी है आग्रा जिले से लगी राजिस्थान और मध्यप्रदेश की सीमा पर पुलिस फोर्स तैनात की गई है एसपी सिटी बोतर रोहन प्रमोत ने बताया कि सेक्टर स्कीम लागू कर दी गई है सतर से असी स्थानों पर पुलिस तैनात की गई है ये पता किया जा रहा है कि भारत बंद में कौन-कौन संगठन भाग ले रहे हैं उनके पदादिकारी कौन है उनके बारे में जानकारी जुटाने के लिए थाना पुलिस को निर्देशित किया गया है साइबर टीम भी हमारी लगिम हुई है ताकि फेस्बूक और अन्य जो सोचल मीडिया प्रैटफरम से जहां से लोगों को उक्साने के कुछ मेसेज़े जा आदी कुछ अगर कोई सर्क्यूलेट करता है तो उसको भी उसके खिलाब भी कानोनन कारवाई जो है वो की जाए स्पिसिटी रोहन बोतरे प्रमोद ने बताया कि जिले में प्रवेश के डास्तों पर पुलिस बलतेनात किया गया है जबरन बाजार बंद कराने बालों पर कारवाई की जाएगी कई लागों में ड्रोन कैमरों से भी नज़र लखी जा रही है साथी साइबर टीम सोशल मीडिया साइट पर भी नज़र बनाये हुए है साथी खूफी अजशी भी अलर्ट पर है फिला हल बाजारों को खोला गया है साथी टरांस्पोर्ट सेवा भी सो चारो रूप से चालू है किसी पो अगर कोई धिक्रत हो तो वो पुलिस से सब्बर कर सकता है और पुलिस भी टोटली जो है सतरता वेटिन्ट होगी है लेकिए जो फोर्च डिप्लॉइमेंट हम लोगों ने किया है अमारे बारियर पॉइंट्स पे थाना और आदी का फोर्च जो है पुलिस पाई और सभी आटि-राइड एकिप्ल्ट में और सभी एंट्टि राइट के साथ वोसामारे तैनाद थानास्तर पर समस्त धाना प्रभारियों को शेत्र में गश्त के आदेश दिये गए हैं बाजारों में भी पुलिस बल को तैनाद किया गया है सबी थाना प्रभारी अपने झाल झाल